दोस्तों, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल नोट में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए answer key लेकर आए हैं physics class 12 की। तो दोस्तों, आज physics का एग्ज़ाम था class 12 का, और जिन बच्चों ने ह्यूमैनिटीज़ यानी आर्ट्स रखी है उनका जियोग्राफी का एग्ज़ाम था। ठीक है, तो ये physics का पे, पेपर पेपर मैं लेकर आया हूँ। इसके जो आंसर्स हैं आपको इस वीडियो में पता चल जाएंगे, तो ज़रूर पूरी वीडियो एंड तक देखिएगा और अपने सारे आंसर जो है चेक कर लीजिएगा। ठीक है, ये जो पेपर है मेरे पास, ये इवनिंग शिफ्ट का पेपर है। सत्तर नंबर का ये पेपर था, तीन घंटे आपको पूरे टाइम मिले होंगे। ठीक है, पेपर का पैटर्न आप यहाँ देख ही लीजिए। सबसे पहला क्वेश्चन सेक्शन ए का है, एक एक नंबर के इसमें क्वेश्चन थे, अठारह क्वेश्चन थे। पहला क्वेश्चन क्या है, the unit of electric potential is volt and it is equal to. तो, तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की एक यूनिट तो होती है वोल्ट, और दूसरी यूनिट कौन सी होती है, तो दूसरी यूनिट होती है जूल पर कुलम, क्योंकि हम जानते हैं पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, वर्क डन बाय में चार्ज। ठीक है, वर्क डन की यूनिट क्या हो गई, जूल, और चार्ज की यूनिट कुलम, तो जूल पर कुलम। ठीक है, उस हिसाब से सेकंड जो है इसमें आपको बताना था कि फ्रीक्वेंसी वेव की क्या होगी। इसका मैं श्योर नहीं हूँ, इसलिए मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ। मेरे हिसाब से जो है इसका आंसर ए हो सकता है। ठीक है, ये वाला आंसर श्योर नहीं है बिल्कुल। Which of the following material is most suitable for making connecting wires. Connecting wires बनाने के लिए सबसे ज़्यादा सूटेबल कौन सा है, तो इसमें सबसे सूटेबल जो है कॉपर है। ठीक है, क्योंकि उसका रेजिस्टेंस लो होता है। ठीक है, जिससे कि वो हीट भी हो जाता है, जिससे कनेक्टिंग वायर्स के रूप में यूज़फुल होता है। Fourth, the phase difference between electric field and magnetic field in an electromagnetic wave is. तो उनके बीच जो फेज डिफरेंस होता है वो 90 डिग्री का होता है, यानी पाई बाई टू। तो इसका आंसर होगा option C, pi by two, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड जो है दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती है। ठीक है, और अगर इसी के साथ हम वो ले लेते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो वेव्स हैं वो तीनों ही जो है आपस में म्यूचुअली परपेंडिकुलर होती है, यानी तीनों का जो फेज डिफरेंस है वो पाई बाई टू होता है। पांचवा है, if the magnetic field is parallel to positive Y axis and a charge particle is moving along the positive X axis, the Lorentz force acts along negative X axis, the charge particle can be. तो जो लॉरेंस फोर्स एक्ट कर रही है वो नेगेटिव जेड एक्सिस में कर रही है। अगर पॉजिटिव जेड एक्सिस में करती तो वो था प्रोटॉन, लेकिन नेगेटिव में कर रही है तो कौन सा होगा वो, इलेक्ट्रॉन। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इलेक्ट्रॉन। ठीक है, तो जिन जिन क्वेश्चन के आंसर मैं श्योर हूँ, मैंने पेपर देखा है अभी, तो जो मुझे कंफर्म पता चल रहे हैं जिसके आंसर वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। ठीक है, और जिसके बारे में श्योर नहीं हूँ वो मैं आपको क्वेश्चन आते ही बता दूंगा कि ये जो क्वेश्चन है इसके आंसर के बारे में श्योर नहीं है। इसमें था which of the following is true for a conductor. तो कंडक्टर के अंदर जो है फील्ड जो है जीरो होती है, इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इसका आंसर होगा option number A, inside a charge conductor electrostatic field is zero. ठीक है, क्योंकि चार्ज कंडक्टर है तो चार्ज कहाँ चला जाता है, सरफेस पे, तो कंडक्टर के अंदर कोई चार्ज नहीं रहता, जिसकी वजह से फील्ड भी अंदर जीरो हो जाती है।
The coefficient of self induction of a coil is 10 milli henry. If a current of 4 ampere is pass through this coil then the magnetic flux through the coil will be. तो फ्लक्स का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, एल इंटू आई। एल क्या है यहाँ पे, कोफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्शन, तो ये है 10 मिली हेनरी यानी 10 इंटू 10 की पावर माइनस थ्री, ठीक है, और करंट है 4, तो इसका जब हम करेंगे तो 4 इंटू 10 की पावर जो है माइनस टू आ जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा 0.04, ठीक है, वेबर इसकी यूनिट होती है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। एट्थ में आपको बताना था कि एंगल थीटा और थीटा वन और थीटा टू के बीच में ये दे रखा है ग्राफ, तो यहाँ पे थीटा वन और थीटा टू जो क्या है, तो इसका आंसर होगा option number D. Theta one जो है एंगल ऑफ इंसिडेंस है और थीटा टू जो है एंगल ऑफ डिविएशन है, ठीक है। आपकी बुक में एक ग्राफ दे रखा है। नाइन्थ है, a 44 milli henry inductor is connected to 220 volt 50 hertz AC supply, the net power absorbed over a complete cycle will be. तो इसका भी आंसर मैं श्योर नहीं हूँ, मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ, ठीक है। इसका आंसर 24 से हो सकता है, 24 से वोट, ठीक है। टेंथ का जो है, in a circuit current leads the voltage in phase by pi by four, the elements of the circuit are. इसका भी जो है मैं गाइस आंसर श्योर नहीं हूँ, इसका आंसर मेरे हिसाब से होना चाहिए, आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए हो सकता है, ठीक है, आर एंड सी। इलेवेंथ का मेरे को पता है कंफर्म कि जो लेंज लॉ है वो क्या दिखाता है हमें, इंड्यूस जो करंट है उसकी डायरेक्शन बताता है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। A conductor is connected across the battery, if the temperature of conductor is reduced then the flowing current flowing will. तो दोस्तों अगर टेम्परेचर बढ़ता है, ठीक है, तो उससे जो करंट है वो इंक्रीज हो जाता है, करंट का जो फ्लो है इंक्रीज हो जाता है, तो इसका होगा option number A. A bar magnet is cut into two equal pieces along its length. If magnetic moment of the bar magnet is M, then magnetic moment of each piece is. तो दोनों पीस का जो मैग्नेटिक मोमेंट हो जाएगा वो डबल हो जाएगा, टू एम हो जाएगा, ठीक है। फिर फोर्टीन्थ में आपको ये बताना था, in which configuration is the system in unstable equilibrium. इनमें से किस में जो है सिस्टम जो है अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में है, तो इसका आंसर हो सकता है option B, P Q four, ठीक है। 15, the density of a metal is D and the specific resistance is rho. A wire is to be made from this metal whose length is L naught and resistance is R. The mass of the metal will be. इसका भी गाइस मैं आंसर श्योर नहीं हूँ, लेकिन मेरे हिसाब से इसका आंसर ऑप्शन बी हो सकता है, rho L square D by में आर, ठीक है। फिर 16, 17, 18 एसर्शन रीजन वाले थे, तो 16 का जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, कि दोनों ही सही है, लेकिन ये जो आर है करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा है एक ही, ठीक है। 17 का होगा ए कि दोनों ही सही है और ये एक्सप्लेनेशन भी जो है सही दे रखी है।
एटीन में क्या है दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी, कि दोनों ही चीज़ें जो है गलत है, ठीक है। फिर था सेक्शन बी, इसमें उन्नीसवां जो क्वेश्चन है इसमें आपको निकालना था जो डाइपोल मोमेंट है, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट निकालनी थी और डायरेक्शन बतानी थी। तो इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट आपका सॉल्व करने पे ये आना चाहिए सेवन इंटू टेन की पावर एट कूलम मीटर, ये आपकी बुक का क्वेश्चन है। और डायरेक्शन क्या होनी चाहिए, अलोंग जेड एक्सिस, ठीक है। फिर बीसवें में write any two properties of equipotential surface, और चॉइस में आपको एक और क्वेश्चन दे रखा है, write the two important properties concerning the relation between electric field and potential, ठीक है। तो ये दोनों आपने लिख दिया होगा। इक्विपोटेंशियल सरफेस आप जानते होंगे, वो सरफेस जहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, ज़ीरो। तो एक तो यही प्रॉपर्टी है कि पोटेंशियल डिफरेंस ज़ीरो होता है। दूसरा, पोटेंशियल डिफरेंस अगर है ही नहीं तो करंट जो है फ्लो ही नहीं होगा, तो no current will flow from this surface, ऐसे आप लिख सकते थे। इक्कीसवें में आपको जो है व्हीट स्टोन ब्रिज की जो कंडीशन है उसे बैलेंस करनी थी किरचॉफ रूल्स के हिसाब से, ठीक है, दो नंबर का था ये। फिर बाईसवें में आपसे बोला था कि तीन मटेरियल आपको दिए है, निकल, एंटीमनी और एल्यूमिनियम, उनको जब मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाएगा तो उनमें जो फील्ड लाइन से किस तरीके से बनेगी आपको बताना था, और फिर बताना था कि ये इस बिहेवियर से इनकी कौन सी प्रॉपर्टी पता चलती है। तो निकल आप जानते होंगे, ठीक है, मैग्नेटिक मटेरियल है बहुत अच्छा, तो इसे फेरोमैग्नेटिक है। एंटीमनी जो है आपका वो आपका डाई मैग्नेटिक है, और एल्यूमिनियम आपका पैरामैग्नेटिक है, ठीक है। तो इनके लिए फील्ड लाइंस जो है आप बना सकते हैं, आपकी बुक में सिखा भी रखा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री जो है ये देख लीजिए, ये भी आपके बुक का ही क्वेश्चन है, इसका जो आंसर है दो हज़ार वॉट, ठीक है। फिर चौबीस में आपको ये प्रूव करना था कि फोकल लेंथ जो है और जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है उनके बीच में आपको रिलेशन दिखाना था, और इसमें चॉइस दे रखी थी, आपको प्रूव करना था कि ये रिलेशन आपको प्रूव करना था। वन बाई एफ जो है one by F one plus one by F two के इक्वल होता है, ठीक है। फिर पच्चीसवें में आपसे दोस्तों क्या पूछा था, फोकल लेंथ पूछी थी, बाकी जो वैल्यूज़ थे आपको गिवन थी, इसमें आपको लेंस मेकर जो फॉर्मूला है वो लगाना था, तो फोकल लेंथ आपका हंड्रेड सेंटीमीटर जो है इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर सेक्शन सी में क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स ये आपका है, ठीक है, इसमें आपको पोटेंशियल डिफरेंस निकालना था। फिर आपको चॉइस दे रखी है, ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, दोनों में से आपको कोई एक करना था। Twenty seven, define drift velocity of electrons using drift velocity deduce Ohm's law, ठीक है। तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी क्या होती है आपको बताना था। फिर ये अट्ठाईसवें में आपसे ये वाला क्वेश्चन था कि बायो-सावर्ट लॉ है जो है और कुलाम्स लॉ, ठीक है। इसमें तीन पॉइंट आपको या तो सिमिलैरिटी के बताने थे, इनमें क्या क्या सिमिलर है, या तीन डिफरेंस के, इनमें क्या क्या डिफरेंस है, ठीक है। फिर उनतीसवां जो क्वेश्चन है इसका आंसर होगा three point eight into ten की पावर माइनस थ्री वोल्ट, ठीक है, ये भी आपके बुक का ही क्वेश्चन है।
थर्टी में आपको बताना था कि ये जो आपको तीन पॉइंट दे रखे हैं, इनसे कौन सी वेव प्रोड्यूस होती है। तो जो न्यूक्लियस का रेडियो एक्टिव डीके करते हैं तो गामा रे प्रोड्यूस होती है, वेल्डिंग आर्क से जो यूवी रेज प्रोड्यूस होती है, और हॉट बॉडी से इंफ्रारेड। फिर आपको एक एक एक, एक जो है इनका यूज़ लिखना था, ठीक है। फिर आपको चॉइस दे रखी थी तीन, आपको वेवलेंथ दे रखी थी, आपको बताना था कि कौन सी है। जैसे लैम्डा वन का यूज़ कहाँ है, रडार सिस्टम में, तो रडार में यूज़ होती है माइक्रोवेव। लैम्डा टू है वाटर प्योरीफायर, वहाँ होती है यूवी रेज, और रिमोट स्विचेज में आप जानते हैं इंफ्रारेड रेज, ठीक है। फिर दूसरे पार्ट में आपको इसका एक सोर्स बताना था कि ये किस सोर्स से हमें मिलती है, ठीक है, तो आपने लिख दिया होगा। फिर सेक्शन डी, ये आपके क्वेश्चन है पाँच पाँच नंबर के। थर्टी वन जो क्वेश्चन था उसमें आपको चॉइस दे रखी थी। क्वेश्चन थर्टी टू में भी जो आपको चॉइस दी गई थी, और जो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है उसमें भी आपको चॉइस दी गई थी, ठीक है। इसमें जितने क्वेश्चन थे सब में आपको चॉइस दी गई है। फिर सेक्शन ई था जिसमें दो क्वेश्चन थे चार चार नंबर के, केस स्टडी वाले क्वेश्चन थे, ठीक है। जैसे चौंतीसवें का पहले का होगा ऑप्शन नंबर बी, चौंतीसवें का जो दूसरा है वो सिलिकॉन। सिलिकॉन का जो है टेम्परेचर कोफिशिएंट नेगेटिव होता है क्योंकि वो सेमीकंडक्टर है, ठीक है। मेटल्स का तो पॉजिटिव ही होता है, इसमें बाकी जो दिए हैं वो मेटल्स हैं। फिर इसका जो थर्ड है इसका आंसर मैं श्योर नहीं हूँ दोस्तों, और यही उसमें आपको चॉइस भी रखी थी थर्ड में। फिर लास्ट आपका थर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर, इसका फर्स्ट पार्ट का ज़ीरो हो सकता है, ये कंफर्म नहीं है। सेकंड जो है मैग्नेटिक मोमेंट की ऐसा यूनिट होती है एम्पियर मीटर स्क्वायर, तो ये इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। फिर थर्ड पार्ट का जो ये पहला वाला है इसका मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन सेकंड वाला जो है इसका आंसर होगा फोर इंटू टेन की पावर माइनस थ्री टेस्ला। तो दोस्तों ये आपका Question Paper था, उम्मीद करता हूँ आपने पेपर आपने देख लिया और जो जो आंसर मेरे को पता थे मैंने आपको बता दिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको कुछ ज़्यादातर जो आंसर है वो पता चल गए होंगे। आपसे फिर मिलेंगे हम किसी और सब्जेक्ट की answer key के साथ। तब तक के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल सके। आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you again and thanks for watching.